गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं अनिल कुमार आप लोग के लिए हिंदी का वस्तुनिष्ठ प्रश्न लेकर आया हूँ, वो भी धमाका के साथ, ठीक है। और चलिए जो पिछला रैंक है वो सुनाते हैं कि किन दोस्तों ने कितना मेहनत किया है। तो जो रैंक फर्स्ट है चंदन कुमार छोटन कुमार, जो दूसरा रैंक है वो विजय कुमार प्रिया श्रीवास्तव, तीसरा रैंक ब्यूटी आरती कुमारी अंशु यादव। चलिए दोस्तों, ये ऐसे ही धमाके के साथ खूब मेहनत कीजिए और सफलता पाइए। कहा जाता है दोस्तों कि जो मेहनत करेगा उसकी सफलता तो कदम चूमेगी ही, ठीक है। तो आज हम लोग जिस चैप्टर को पढ़ने वाले हैं, जिस चैप्टर के वस्तुनिष्ठ प्रश्न को पूरा कर, कंप्लीट करने वाले हैं, उसका नाम है हंसते हुए मेरा अकेलापन, ठीक है दोस्तों। हाँ दोस्तों, हंसते हुए मेरा अकेलापन। चलिए तो इसके साथ हम लोग इसके प्रश्न कंप्लीट करते हैं, ठीक है। तो चलिए रेडी रहिए और फटाफट जुड़िए हिंदी के चैप्टर हंसते हुए मेरा अकेलापन, जिसका लेखक मलयज जी है, ठीक है। और उनका जन्म 1935 ईस्वी में महुई आजमगढ़ उत्तर प्रदेश में हुआ था और उनका मृत्यु 26 अप्रैल उन्नीस सौ बिरासी ईस्वी को हुआ था। चलिए इस चैप्टर के वस्तुनिष्ठ प्रश्न को हम लोग एकदम धमाके के साथ कंप्लीट करते हैं।
हाँ, हंसते हुए मेरा अकेलापन का पहला क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। हंसते हुए मेरा अकेलापन के लेखक कौन है? और ऑप्शन आपके सामने रहा A Uday Prakash, option B Malayaj, option C Mohan Rakesh, option D Jagdish Chandra Mathur. और सुनिए ध्यान से और फटाफट बताने की कोशिश कीजिए। इस प्रश्न का जवाब तो आप लोगों को पता ही होगा क्योंकि हम लोग इस चैप्टर को ही पढ़ रहे हैं। तो मलयज जी हैं, आंसर बी है। हाँ, मलयज जी हंसते हुए मेरा अकेलापन के लेखक है, ठीक है। तो चलिए प्रश्न संख्या हम लोग दो को देखते हैं। मलयज की कौन सी रचना है? इसमें से बताना है कि मलयज की कौन सी रचना है। और ऑप्शन सुनिए, ए तिरिछ, ऑप्शन बी जूठन, ऑप्शन सी सिपाही की माँ, ऑप्शन डी हंसते हुए मेरा अकेलापन। तो हंसते हुए मेरा अकेलापन जो मलयज जी के द्वारा लिखा गया है, ठीक है, इसलिए आंसर ऑप्शन डी है। देखिए दोस्तों, जिस चैप्टर को पढ़ाया जा रहा है उस चैप्टर को पहले ही आप लोग बुक से कंप्लीट कर दीजिए, तब यहाँ सही सही जवाब दे पाएंगे, ठीक है। और ऐसे पढ़िए, याद भी हो जाएगा बढ़िया से, ठीक है। तो चलिए प्रश्न संख्या हम लोग तीन को देखते हैं। मलयज का जन्म कहाँ हुआ था? सुनिए और ऑप्शन आपके सामने, E Chhattisgarh, B Aligarh, C Azamgarh, D Ramgarh.
तो मलयज जी का जन्म आजमगढ़ में हुआ था, इसलिए आंसर ऑप्शन सी है। दोस्तों पता होना चाहिए कि आजमगढ़ उत्तर प्रदेश में पड़ता है। चलिए प्रश्न संख्या हम लोग चार को देखते हैं। मलयज ने किस मंत्रालय में नौकरी की? और ऑप्शन सुनिए, एक कृषि मंत्रालय, ऑप्शन बी रेल मंत्रालय, ऑप्शन सी वित्त मंत्रालय, ऑप्शन डी शिक्षा मंत्रालय। तो मलयज जी ने जो नौकरी की थी वो कृषि मंत्रालय में, इसलिए आंसर ऑप्शन ए है। चलिए प्रश्न संख्या हम लोग पांच को देखते हैं। मलयज के पिता का क्या नाम था? और ऑप्शन सुनिए, A Ramnath Verma, option B Trilokinath Verma, option C Dinanath Verma, option D इनमें से कोई नहीं। तो मलयज जी के पिता का नाम त्रिलोकीनाथ वर्मा था, इसलिए आंसर ऑप्शन बी है। चलिए प्रश्न संख्या हम लोग छह को देखते हैं। मलयज के अनुसार किस कर्म के बिना मानवीयता अधूरी है? मानवीयता अधूरी है, सुनिए ध्यान से और प्रश्न सुनिए, फिर से मैं बोलता हूं। मलयज के अनुसार किस कर्म के बिना मानवीयता अधूरी है? और ऑप्शन ए रचनात्मक कर्म, ऑप्शन बी आत्मपरक कर्म, ऑप्शन सी श्रेय कर्म, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो रचनात्मक कर्म के बिना जो मानवीयता है वो अधूरी है।
मलयज छात्र जीवन में किस रोग से ग्रसित थे? हाँ, मलयज जी का कहना है।
अब जानकारी ये लेना है कि मलयज जी जो थे वो छात्र जीवन में किस रोग से पीड़ित हो गए थे।
और रचनात्मक कर्म का मतलब है कि जो भी आप वर्क करते हैं, जो भी आप पढ़ाई करते हैं, एकदम रचना क्रिएटिव दिमाग से कीजिएगा तो अच्छा रहेगा और वो करने में भी इंटरेस्ट लगेगा।
और ऑप्शन सुनिए, ए मधुमेह, ऑप्शन बी कैंसर, ऑप्शन सी क्षय रोग, ऑप्शन डी हैजा।
ठीक है, तो चलिए प्रश्न संख्या हम लोग सात को देखते हैं।
तो मलयज जी जब छात्र जीवन में थे तो उनको क्षय रोग हो गया था। क्षय रोग तो नहीं समझ रहे होंगे। चलिए इसका एक और नाम है जिसको टीबी कहते हैं। टीबी सब कोई समझता होगा, लेकिन ये भी पता होना चाहिए कि टीबी इसका अंग्रेजी नाम है, हिंदी में क्षय रोग ही कहते हैं। ठीक है, इसलिए आंसर ऑप्शन सी है। ये जो है संक्रमित बीमारी है जो छुआछूत से बहुत तेज में फैलता है। जब ये किसी को ये बीमारी होता है तो बहुत अपने आप को बचाव रखना पड़ता है, नहीं तो फैलने में, सामाजिक बीमारी फैलने में बहुत तेज से फैलता है। ठीक है, चलिए प्रश्न संख्या हम लोग आठ को देखते हैं। सेब बेचने वाली लड़की की आयु कितनी थी? और ऑप्शन ए सात आठ साल, ऑप्शन बी दस बारह साल, ऑप्शन सी पंद्रह सोलह साल, डी इक्कीस बाईस साल। चलिए फटाफट बताने की कोशिश कीजिए। तो जो सेब बेचने वाली लड़की थी उसकी आयु सात आठ साल की थी, यानी आंसर ऑप्शन ए है।
सूचना केंद्र में लेखक को आकर्षित करने वाला अधेड़ व्यक्ति कौन था?
चलिए ऑप्शन सुनिए, A Balbhadra Mishra, option B Balbhadra Thakur, option C Balbhadra Sharma, option D Balbhadra Verma. देखिए सब नाम सेम है, केवल टाइटल बदला गया है। ठीक है, चलिए तो बलभद्र जो ठाकुर जी हैं वही सूचना केंद्र में लेखक को आकर्षित करने वाला अधेड़ व्यक्ति थे, ठीक है, इसलिए आंसर ऑप्शन बी है। चलिए प्रश्न संख्या हम लोग दस को देखते हैं। निम्नलिखित में कौन सी मलयज की आलोचना है? और ऑप्शन सुनिए, ई भाषा विज्ञान, ऑप्शन बी रस सिद्धांत, ऑप्शन सी कविता से साक्षात्कार, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो कविता से साक्षात्कार जो था वो मलयज की आलोचना है, यानी आंसर ऑप्शन सी है। चलिए प्रश्न संख्या हम लोग ग्यारह को देखते हैं। प्रश्न संख्या ग्यारह, पेड़ किस लिए काटे जा रहे हैं? ऑप्शन सुनिए, ए बेचने के लिए, ऑप्शन बी ईंधन के लिए, ऑप्शन सी घर बनाने के लिए, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। ईंधन का मतलब होता है जलावन, ठीक है, चलिए बताने की कोशिश कीजिए। तो ईंधन के लिए पेड़ आजकल जो काटे जा रहे हैं वो ईंधन के लिए, यानी आंसर ऑप्शन बी है। उस समय भी पेड़ ईंधन के लिए ही काटे जा रहे थे और अभी भी तो आप लोग देख ही रहे हैं कि पेड़ों का कितना दोहन किया जा रहा है, जिसके कारण बहुत सी बीमारियां फैल रही है। और कहा जाता है कि खुद को जीना है तो पेड़ लगाना पड़ेगा, ठीक है। चलिए प्रश्न संख्या हम लोग बारह को देखते हैं। कौन सी रचना मलयज की है? और ऑप्शन सुनिए, ए रसातल यात्रा, बी हुंकार, ऑप्शन सी जख्म पर फूल, ऑप्शन डी सदियों का संताप। तो जख्म पर फूल जो रचना है वो मलयज जी की है, ठीक है, इसलिए आंसर ऑप्शन सी है। चलिए प्रश्न संख्या तेरह को हम लोग देखते हैं। मलयज ने जख्म पर फूल, जख्म पर फूल नामक कविता कब लिखी थी? इसके पहले वाला जो प्रश्न था इसी से संबंधित है, लेकिन अब बताना है कि जो जख्म पर फूल मलयज जी के द्वारा लिखी गई थी वो कब लिखी गई थी। ऑप्शन सुनिए, ए उन्नीस सौ सत्तर ईस्वी में, ऑप्शन बी उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में, ऑप्शन सी उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में, ऑप्शन डी उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में। तो जख्म पर फूल उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में लिखी गई थी मलयज जी के द्वारा, यानी इसी समय कारगिल युद्ध हुआ था। चलिए प्रश्न संख्या हम लोग तेरह को देखते हैं।
हाँ, प्रश्न संख्या तेरह, मलयज ने जख्म पर फूल नामक कविता कब लिखी? ऑप्शन ए 1970 ईस्वी में, ऑप्शन बी उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में, ऑप्शन सी उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में, ऑप्शन डी उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में। तो ऑप्शन सुनिए, चलिए बताइए आंसर। तो उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में मलयज जी ने जख्म पर फूल नामक कविता लिखी थी और इसी समय पता होना चाहिए कि कारगिल युद्ध भी हुआ था उन्नीस सौ इकहत्तर में ही। चलिए प्रश्न संख्या हम लोग चौदह को देखते हैं। मलयज की माँ का नाम क्या था? और ऑप्शन सुनिए, मलयज की माँ का नाम क्या था? ऑप्शन सुनिए, E Prabhavati, option B Kalavati, option C Hiravati, option D इनमें से कोई नहीं। तो मलयज की माँ का नाम प्रभावती था, यानी आंसर ऑप्शन ए है। चलिए दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले कुछ थोड़े से ब्रेक के लिए रुकते हैं और फिर मिलते हैं।
May I come in?
You may not.
हम नाइट शिफ्ट नहीं कर पाएंगे।
का है? अंधेरे में डर लगता है।
नहीं, हमको नेशनल का तैयारी करना है।
तो वही करो ना, नौकरी काहे करते हो?
आपको सब पता है ना सर, काहे हमको जानबूझ के परेशान कर रहे हैं?
तुमको पता है ये छोटा सा नौकरी पाने के लिए आदमी को कितना मेहनत करना पड़ता है? जब हमारी खेलने की उम्र थी तब हम सड़क पे ट्यूब के नीचे बैठ के पढ़ते थे।
आप ट्यूबलाइट के नीचे बैठ के पढ़ते थे तो उसकी सजा हमको काहे दे रहे हैं?
तो खेल के कौन सा देश को किसने बदल दिया?
हाँ तो पढ़ के कौन सा बड़का आपने भारत को अमेरिका बना दिया है? चाय की प्याली तो अपनी खुद से उठाई नहीं जाती आपसे। ये टेबल के पीछे चूहे के जैसे दुबक के जलन के बारे बैठे रहते हैं आप।
ए!
क्या? क्या? क्या?
If A I J be an m into n matrix, A I J एक m into n।
और इससे एक जो मतलब ये संधारित्र है।
क्या गजब बात है। चलिए छोटे से ब्रेक के बाद फिर हम लोग आगे चलते हैं प्रश्न संख्या पंद्रह को, ठीक है। चलिए प्रश्न संख्या पंद्रह, मलयज ने एमए किस विश्वविद्यालय से किया था? और ऑप्शन सुनिए, ए बनारस हिंदू विश्वविद्यालय, ऑप्शन बी जोधपुर विश्वविद्यालय, ऑप्शन सी इलाहाबाद विश्वविद्यालय, ऑप्शन डी पटना विश्वविद्यालय। चलिए आप कंसंट्रेट होकर बताइए, मनोरंजन तो साथ में ही होता ही रहा है। तो मलयज जी ने एम ए इलाहाबाद विश्वविद्यालय से किए थे, यानी आंसर ऑप्शन सी है। चलिए प्रश्न संख्या हम लोग सोलह को देखते हैं। हाँ, प्रश्न संख्या सोलह, सुरक्षा कहाँ हो सकती है? और ऑप्शन सुनिए, ए घर के भीतर, ऑप्शन बी अंधेरे में, ऑप्शन सी पलायन में, ऑप्शन डी चुनौती को झेलने में।
तो सुरक्षा कब हो सकती है? जब चुनौती को आप झेलिएगा, ठीक है। यदि चुनौती से भागिएगा तब तो सुरक्षा, आप सुरक्षित नहीं रह पाइएगा, ठीक है। आपको जो भी समस्या हो उस समस्या से लड़िएगा तब उस समस्या से आप निजात पाइएगा, अन्यथा आप जहां तक जाइएगा समस्या पीछे करते जाएगा। इसलिए आंसर ऑप्शन डी है। इसलिए हर व्यक्ति को ये अपने लाइफ में जो भी प्रॉब्लम है, समस्या है, उसे भागना नहीं चाहिए, भागने के बजाय उससे लड़ना चाहिए, ठीक है। चलिए प्रश्न संख्या हम लोग सत्रह को देखते हैं। रचनी और भोगने का रिश्ता कैसा होता है? प्रश्न, ठीक है। चलिए आप ऑप्शन सुनिए। ए द्वंद्वात्मक, ऑप्शन बी सहयोगात्मक, ऑप्शन सी नकारात्मक, ऑप्शन डी निषेधात्मक। तो रचनी और भोगने का रिश्ता द्वंद्वात्मक होता है, द्वंद्वात्मक, इसलिए आंसर ऑप्शन ए है। चलिए प्रश्न संख्या अठारह को हम लोग देखते हैं। हंसते हुए मेरा अकेलापन के लेखक कौन है? ऑप्शन सुनिए। A Mohan Rakesh, B Malayaj, C Uday Prakash, D Agyeya. इस प्रश्न से संबंधित तो बहुत से प्रश्न दोहराया गया है, इसलिए इसका आंसर भी आप लोगों को पता हो गया। बताइए, चलिए बताइए फटाफट। हंसते हुए मेरा अकेलापन मलयज जी का है, ठीक है। चलिए प्रश्न, इसका जो ऑप्शन होगा बी। चलिए प्रश्न संख्या हम लोग उन्नीस को देखते हैं। मलयज का जन्म कब हुआ था? और ऑप्शन सुनिए। ए उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी में, ऑप्शन बी उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी में, सी उन्नीस सौ चौवालीस ईस्वी में, डी उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में। चलिए बताइए। तो मलयज जी का जन्म उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी में हुआ था, इसलिए आंसर ऑप्शन ए है। प्रश्न संख्या बीस, मलयज जी का मूल नाम क्या था, यानी बचपन का नाम क्या था? ऑप्शन सुनिए। A Ramesh Srivastava, option B Bharat ji Srivastava, option C Sudhakar Srivastava, option D Rameshwar Srivastava. तो मलयज जी का मूल नाम भरत जी श्रीवास्तव था, इसलिए आंसर ऑप्शन बी है। चलिए प्रश्न संख्या हम लोग इक्कीस को देखते हैं। कौन सी रचना मलयज की है? ऑप्शन सुनिए। एक चादर मैली सी, ऑप्शन बी भीनी भीनी बीनी चदरिया, ऑप्शन सी कविता से साक्षात्कार, ऑप्शन डी मौत मुस्कुराई। चलिए जवाब दीजिए। कविता से साक्षात्कार, यानी जो कविता से साक्षात्कार रचना है वो मलयज जी की है, इसलिए आंसर ऑप्शन सी है। चलिए प्रश्न संख्या हम लोग बाईस को देखते हैं। कौन सी रचना इसमें से मलयज जी का नहीं है? और ऑप्शन सुनिए। ए जख्म पर धूल, ऑप्शन बी संवाद और एकालाप, option C Ramchandra Shukla, option D सुनो राधिके।
सुनो राधिके जो रचना है वो मलयज जी की नहीं है, यानी आंसर ऑप्शन डी है। कविता संग्रह, सुनिए ध्यान से, इसमें से कौन सा कविता संग्रह है? प्रश्न संख्या तेईस है। चलिए ऑप्शन सुनिए। ए जख्म पर धूल, option B Ramchandra Shukla, option C हंसते हुए मेरा अकेलापन, ऑप्शन डी कविता से साक्षात्कार। तो कविता संग्रह इसमें से कौन है? जख्म पर धूल। जख्म पर जो धूल है वो कविता है, ठीक है। और कविता संग्रह का मतलब होता है कि जिसमें केवल कविता रखा जाए, ठीक है। यानी कविता संग्रह करने का मतलब है कि जहाँ केवल कविता हो, कविताओं के समूह को कविता संग्रह कहते हैं, ठीक है। चलिए प्रश्न संख्या हम लोग चौबीस को देखते हैं। हंसते हुए मेरा अकेलापन किस विधा में लिखित है? ऑप्शन सुनिए। ए पत्र विधा में, ऑप्शन बी डायरी विधा में, ऑप्शन सी कथा विधा में, ऑप्शन डी जीवनी विधा में। तो डायरी विधा में हंसते हुए मेरा अकेलापन लिखी गई है, ठीक है, डायरी विधा में। आंसर ऑप्शन बी है। चलिए प्रश्न संख्या पच्चीस को हम लोग देखते हैं, जो कि इस चैप्टर का आखिरी प्रश्न है। हर आदमी उस संसार को रचता है जिसमें वह जीता है और भोगता है, यह कथन किसके द्वारा कहा गया था? हम लोग को इसी की जानकारी ले लेना है। ऑप्शन सुनिए। ए जयशंकर प्रसाद का, ऑप्शन बी अज्ञेय का, ऑप्शन सी मलयज का, ऑप्शन डी प्रेमचंद का। तो मलयज जी बोले थे कि हर आदमी जिस संसार को रचता है जिसमें वह जीना चाहता है और जिसको भोगता है, वो मलयज जी ही बोले थे, ठीक है। इसलिए इसका आंसर ऑप्शन सी होगा। चलिए दोस्तों, आज इस चैप्टर को हम लोग खत्म कर दिए। अगले दिन अगला चैप्टर करेंगे और उसको आप लोग पढ़ के आइए, तब सही जवाब ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग दे पाइएगा, ठीक है। चलिए वीडियो को आप लोग शेयर कीजिए, लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। मेहनत बहुत लग रहा है, ठीक है, इसलिए और ये मेहनत केवल आप ही लोग की मदद के लिए मैं कर रहा हूँ, ठीक है। और जो भी इस डिपार्टमेंट से जुड़ा हुआ है सब कोई हेल्प कर रहा है, इसलिए शेयर तो कीजिए और वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए। और फिर हम लोग मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए आप घर पे रहिए, खुशहाल रहिए। चलिए ओके।